Hello everyone, I hope all of you are doing good और आज में लेकर आई हूँ Structure of Atom Class 11 Chemistry का तीसरा वीडियो जिसके अंदर हम बात करने वाले हैं Quantum Mechanical Model of Atom and Quantum Numbers के बारे में अधिकतर बच्चों को लगता है कि ये वाला जो टॉपिक है वो बहुत ही खतरनाक है क्योंकि समझ नहीं आता है लेकिन घबराने के कोई बात नहीं है ये वीडियो भी उतना ही खतरनाक है क्योंकि इसके अंदर आपको सारे concept समझ में आएंगे बिल्कुल असानी से ठीक है तो मैं हूँ रोश्प्री फ्रम Lano Hub, the free learning platform जहां पर आप Physics, Chemistry, Maths, Biology, सब कुछ पर सकते हो Absolutely for free at LanoHub.com तो बच्छा पाटी क्या सभी तैयार है concept को करने के लिए crystal clear? Let's get started! पिछले वीडियो में हमने देखा कि बोहर्स model of atom के कुछ limitations थे जिसकी वज़े से वो model पूरी तरह से successful नहीं हो पाया तो अब आया उसके बाद quantum mechanical model of atom अब ऐसा थो है नहीं कि रातो रात आगया quantum mechanical model तो उसके लिए भी कुछ ऐसे developments हुई जिसकी वज़े से quantum mechanical model of atom आया तो सबसे पहले हम ऐसे दो developments की बात करेंगे पहला development, dual behavior of matter प्रकुल वो बोलते हैं ना breaking news टाइप की news है ये क्योंकि पहले तो हमने देखा कि यार जो radiation होता है ना वो सिरफ wave नहीं होता है वो wave की तरफ भी behave करता है और particle की तरफ भी behave करता है और अब हमें ये पता चल रहा है कि जो matter होता है ना वो सिरफ particle नहीं होता वो भी wave की तरफ behave कर सकता है और पार्टिकल की तरफ बिहेव कर सकता है तो ये था पहला डेवलापमेंट दूसरा डेवलापमेंट था Heisenberg's Uncertainty Principle तो चलो फटा फट से पहले ये दो डेवलापमेंट्स को समझते हैं तो सबसे पहले हम बात करेंगे D. BROI हाइपोथेसिस की तो D. BROI ने around 1924 ये हाइपोथेसिस दी कि जितने भी matter हैं, जितने भी चीजें हम देख रहे हैं, वो सब भी dual behavior exhibit करते हैं, यानि कि उन सब में भी particle nature और wave nature, ये दोनों हैं अब आप कहोगे कि यार ऐसे कैसे हो सकता है मतलब object तो हम अपने आसपास इतने सारे देखने हैं, ये बॉल है ये भी तो matter है, बट हमें तो इसमें कुछ भी wave वाला नहीं दिखता तो ऐसा कैसे हो सकता है तो पूरी बात सुनते हैं, पहले D. BROI की तो D. BROI ने ये कहा कि जिस तरह हमने ये देखा कि radiation जो है, वो particle की तरह और wave की तरह भी बहेव करता है, मतलब photon जो था, light का जो particle, photon, photon का एक तरफ momentum होता है, जो particle nature है, साथ हि इसका wavelength भी होता है, थेक, उसे तरीके से, जो electron है मतलब जो particle है, इसका भी momentum होता है और wavelength भी होता है, थेक है तो D-Broy ने एक expression दिया कि जो wavelength होगी that is equal to lambda is equal to h by mv जहां पर h है planks constant और mv क्या है linear momentum ठीक है अच्छ ठीक है चलो D-Broy ने बोला है तो सही बोला होगा बट अभी भी दिमाग में वही question दोड़ा है कि यार जो चीज़ें हम देख रहे हैं अपने आसपास वहाँ पर तो हमें कुछ भी वेव वाला नहीं दिख रहा है तो हम कैसे मान ले कि ये ट्रू होगा तो इस बॉल की बात कर रहे थे हम इस बॉल की तरह जितने भी चीज़ें हमें आसपास दिख रहे हैं उन सब का मास ज्यादा है अब मास अगर ज्यादा है तो डीब रॉय ने जो एक्सप्रेशन दिया है उस एक्सप्रेशन के अकॉर्डिंग उसकी वेवलेंद क्या हो जाएगी? बहुत कम हो जाएगी क्योंकि हमें साफ साफ दिख रहे हैं कि वेवलेंद और मास जो है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल है है ना? तो जो बड़े ऑबजेक्ट्स है जिनका मास अधिक है उनका वेवलेंद बहुत कम है वेवलेंद इतना कम है कि उनका वेव नेचर जो है वो डिटेक्टी नहीं होता है यहां हम सब अटोमिक पार्टिकल्स पर पहुच जाते है जैसे कि इलेक्ट्रोन उनका मास तो बहुत छोटा है चुकि मास बहुत छोटा है तो हम उनके जो वेव नेचर या फिर वेव लाइक प्रोपरटीज है उन्हें हम एक्सपेरिमेंटली डिटेक्ट कर सकते हैं चलो यह तो था इडी ब्रॉय का हाइपोथेसिस अब दूसरे वाले पर जाते हैं दूसरा था हाईजनबर्ग्स अंसर्टिन्टी प्रिंसिपल तो नाम से ही पता चल रहा है कि यहां पर हम कुछ तो अंसर्टिन्टी के बारे में बात करेंगे तो अराउंड 1927 हाईजनबर्ग नाम के एक जर्मन फिजिसिस्ट ने कहा कि इट इस नॉट पॉसिबल तो डिटर्माइन दा इग्जाक्ट पॉजीशन और इग्जाक्ट मॉमेंटम मतलब इलेक्ट्रॉन का इग्जाक्ट पॉजीशन और इग्जाक्ट मॉमेंटम हम साथ में कभी बता ही नहीं सकते है अगर हमें उसका इग्जाक्ट पॉजीशन पता है इसका मतलब जो मॉमेंटम हमें पता है वो मतलब अनसर्टन है वो हमें वो exact नहीं है और अगर हमें momentum exact पता है इसका मतलब उसका position जो है वो uncertain है ठीक है तो चलो इसे देखते कि इसे हम mathematically कैसे represent करते हैं तो Heisenberg uncertainty principle को हम mathematically ऐसे लिख सकते हैं delta x into delta px is greater than equal to h by 4pi यहाँ पर delta x क्या है uncertainty in position delta px क्या है uncertainty in momentum और यह कह रहा है कि इन दोनों का जो product है याने कि जो पूरी के पूरी uncertainty है that is greater than equal to h by 4pi मतलब काफी सारी uncertainty है इनके values में अब इसे हम एक और तरीके से लिख सकते हैं हमें क्या पता है कि momentum जो होता है linear momentum that is mass into velocity तो इसे हम लिख सकते है delta x into m into delta vx is greater than equal to h by 4pi तो हम इसे लिख सकते हैं delta x into delta vx is greater than equal to h by 4pi m ठीक है अब यहाँ पर हम देखते हैं कि अगर delta x की value small है यानि कि position में जो uncertainty है वो बहुत small है उसका क्या मतलब हो है कि x की value है that is certain क्योंकि uncertainty बहुत कम है मतलब x हमें certainty के साथ पता है बट अगर delta x बहुत छोटा है तो delta vx क्या होगा बहुत बढ़ा होगा क्योंकि इस inequality से हमें पता चल रहा है कि delta x और delta vx जो है वो inversely proportional है तो अगर delta x बहुत small होगा तो delta vx जो है यह large होगा यानि कि velocity के uncertainty बहुत ज्यादा होगी तो बच्चों देखो हाइजनबर्ग uncertainty principle के आज आने की वज़े से कुछ चीजें clarify हो गई जैसे कि एक तो यह कि जो बोहर्स model में बताया गया था कि electron जो है वो nucleus के चारो तरफ u orbits में fixed orbits में move कर रहा है यह rule out हो गया क्यों कि यार हाइजनबर्ग uncertainty principle के हिसाब से at a point in time हम एक electron का exact position and exact momentum बता ही नहीं सकते है यानि कि electron का कोई definite path हो ही नहीं सकता है correct तो यह तो हमारा rule out हो गया बढ़िया है लेकिन अब सवाल यह उठता है कि इस पूरे lesson में structure of atom में हम क्या जानना चाहरे है हम एसे के लिए यही तो जानना चाहरे है कि electron जो है वो किस तरीके से atom के अंदर है तो फिर अब हम क्या बात करेंगे क्योंकि अब तो हमें यह पता चल गया कि electron का definite path नहीं है तो अब हम बात करेंगे electron के पाये जाने की probability कि क्या probability है कि electron जो है इस atom के अंदर यहाँ पर पाया जा सकता है ठीक है तो यानि कि अब आगे आप देखोगे कि कहें पर भी हम electron के definite path की बात नहीं करेंगे बल्कि electron के पाये जाने की या electron के होने की probability की बात करेंगे अब यहाँ पर एक important बात note करेंगे कि Heisenberg uncertainty principle जो है it is significant only for motion of microscopic objects and it is negligible for macroscopic objects macroscopic बोले तो जिनका mass large होता है जिने हम देख पाते है आसपास उनका mass अधिक होता है तो इनके case में यह negligible होता है ऐसा क् क्योंकि देखो Heisenberg uncertainty principle यही तो कहता है कि delta x into delta vx is greater than equal to h by 4 pi m तो अगर हम macroscopic object की बात करें तो mass जादा है मतलब यह m बहुत बड़ा है जिसकी वज़े से h by 4 pi m यह पूरी value बहुत छोटी है correct तो इसका मतलब है कि यह जो uncertainties है इस तरफ इस uncertainties are very small for large objects तो uncertainty अगर बहुत small है इसका मतलब क्या है इसका मतलब है कि position और velocity में जो भी हम uncertainty के बात कर रहे हैं इस uncertainty principle में वो uncertainty ही बहुत कम है यानि कि macroscopic object के case में हम लगभग certainty के साथ यह values बता सकते हैं और इसलिए हम कहते हैं कि Heisenberg uncertainty principle जो है it is negligible for macroscopic objects तो देखते हैं एक question on Heisenberg uncertainty principle a golf ball has a mass of 40 grams and a speed of 45 meter per second if the speed can be measured within accuracy of 2% calculate the uncertainty in position uncertainty in position यानि कि delta x की value हमें निकालनी है ठीक है mass दिया हुआ है 40 grams जिसे अगर हम kg में convert करें तो यह हो जाएगा 0.04 kg speed dv है 45 meter per second और speed की जो uncertainty है delta v वो कितना है 2% 2% of what 2% of 45 obviously तो यह हो जाएगा 0.9 meter per second ठीक है तो अब uncertainty principle क्या कहता है delta x into delta v is greater than equal to h by 4 pi m तो delta x क्या हो जाएगा greater than equal to h by 4 pi m into delta v तो अब इनकी values डालो h क्या हो जाएगा planks constant 6.626 into 10 to the power minus 34 divided by 4 into pi हो जाएगा 3.14 m दिया हुआ है 0.04 और delta v हो जाएगा 0.9 तो इसे आप calculate करोगे तो आपका answer आएगा 1.4654 into 10 to the power minus 33 meters ठीक है इसी तरिके से एक question try करते हैं D-Broy hypothesis का the mass of an electron is 9.1 into 10 to the power minus 31 kg if its kinetic energy is 3 into 10 to the power minus 25 joules calculate its wavelength ठीक है तो यहां पर दिया हुआ क्या है kinetic energy यानि कि half mv square is equal to 3 into 10 to the power minus 25 joules तो यहां से हम कह सकते हैं कि v square क्या हो जाएगा 3 into 10 to the power minus 25 into 2 divided by m तो फिर v क्या हो जाएगा इसका root over ठीक है तो यह हो जाएगा root over 3 into 10 to the power minus 25 into 2 divided by mass क्या है 9.1 into 10 to the power minus 31 तो इसे जब हम calculate करेंगे तो v is equal to आजाएगा 0.8 119 into 10 to the power 3 meter per second ठीक है अब wavelength हम कैसे निकालते हैं d-broy hypothesis के हिसाब से lambda is equal to h by mv तो यह हो जाएगा 6.626 into 10 to the power minus 34 divided by mass तो दिया हुआ है 9.1 into 10 to the power minus 31 into 0.8 119 into 10 to the power 3 तो इसे calculate करने पर आएगा 0.89 into 10 to the power minus 6 meters तो अब हमें यह तो साफ साफ पता चल गया कि बोहर्स मॉडल फेल क्यों हुआ बोहर्स मॉडल की लिमिटेशन्स क्यों आइए पहला तो यह कि बोहर्स मॉडल के अंदर इलेक्ट्रॉन के वेव नेचर को consider किया ही नहीं गया था और उसी वज़े से वहां पर यह कहा गया कि इलेक्ट्रॉन जो है वो फिक्स्ट सर्कुलर ओर्बिट्स में मूव करते हैं जो कि वो कभी करी नहीं सकते हैं तो कुल मेला के जो यह डूवल बिहेवियर उफ मैटर का कॉंसेप्ट था यह बोहर्स मॉडल में इंक्लूड नहीं किया गया था और यहीं पे पिक्चर में ए यह कहता है कि इलेक्ट्रॉन जो है वो और्बिट्स में मूव नहीं करते हैं क्योंकि हाइजनबर्ग उनसाटिंटी प्रिंसिपल की हिसाब से वो मूव करी नहीं सकते हैं तो सवाल यह उड़ता है कि तो फिर इस मॉडल में इलेक्ट्रॉन मूव कैसे करते हैं तो यह मॉड Electrons जो हैं, वो basically इस three-dimensional space में move करते हैं. But वही obvious सावाल फिर से दिमाग में आता है कि ठीक है, move तो करते हैं, बढ़ कैसे move करते हैं, right? So, कैसे move करते हैं को अगर मुझे बहुत ही simple तरीके से बताना हो, तो let's say this is your nucleus, यह आपका nucleus है छोटू सा, Electrons जो हैं, वो कुछ हद तक waves की तरह यूँ, ऐसे, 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 ऐसे move करते हैं in this three-dimensional space. ठीक है, इसको एक और तरीका है समझने का. Let us suppose you have this telephone wire, ठीक है, इसे अगर आप excite कर दो, यूँ, ठीक है, तो आप देख रहे हैं, इसके oscillations कैसी हो रही है, बिल्कुल जल्दी जल्दी फड़ा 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 मूव कर रही है, in fact, जो picture आपको मेरे screen पर दिख रही है, वहाँ भी आपको दिख रहा होगा कि electron की movement कैसी है, यूँ है, so basically, this is how the electrons move around the nucleus, तो कोई circular orbit या elliptical orbit ऐसा कुछ नहीं होता, fixed, electrons बिल्कुल इसी तरह से oscillate करते हुए, ऐसे move करते हैं, ठीक है, तो काफी complicated है, बहुत simple सा नहीं है picture, लेकिन कोई बात नहीं, यहीं से शुरू होगा हमारा quantum mechanical model of atom, तो quantum mechanical model समझने से पहले, यह जानते हैं कि quantum mechanics क्या होती है, mechanics तो हमने physics में पढ़ा है, आपने newton's first law, second law, third law यह सब पढ़ा है, and they are all part of classical mechanics, quantum mechanics, science का वैसा ब्रांच है, जिसके अंदर matter के dual behavior को consider किया जाता है, कि भई, कोई भी चीज जो है, that can behave like a wave, that can behave like a particle, फिक है, तो यह जो quantum mechanics है, यह इंट्रोड्यूस कराया था, Heisenberg and Schrodinger ने, और हम यह देखते हैं कि पूरा जो quantum mechanics का जो concept है, इसे जब हम macroscopic objects पे अपलाई करते हैं, मतलब जो बड़े objects है, उन पे जब हम अपलाई करते हैं, तो results हमारे classical mechanics जैसे ही होते हैं, चीक है, क्यों, क्योंकि जो बड़े objects होते हैं, उनका wave nature बहुत ही, मतलब detectable नहीं होता है, क्योंकि उनकी wavelength इतनी कम होती है, करेक्ट, हमने देखा था थोड़ी दे पहले, लेकिन, जैसे ही हम macroscopic objects पे चले जाते हैं, जैसे कि subatomic particles, like electrons, तो वहाँ पर हम देखते हैं, कि quantum mechanics की results है, they are different from classical mechanics की results. तो quantum mechanics का जो fundamental equation था, वो दिया था Schrodinger ने, और वो equation कुछ यूँ दिखता है, बिलकुल भयानक साहिक equation है, काफी complicated है, तो इसलिए ना तो हम इसे derive करने की कोशिश करेंगे, ना ही हम इस equation को याद करने की कोशिश करेंगे, हम क्यों इस equation के बारे में जान रहे हैं, क्योंकि हम इस पुरे स्टोरी को सामझना चाह रहे हैं, कि कैसे quantum mechanical model जो है, ये scene में आया और सारे limitations को overcome कर गया, ठीक है, देखो, तो ये मेरा Schrodinger equation है, ठीक है, और इस equation में अगर आप ध्यान दो गए, तो मेरा क्या है, अगर मैं इस equation को पुछूँ तो d square psi by dx square plus d square psi by dy square plus d square psi by dz square plus 8 pi square m into e minus v psi is equal to 0, तो यहां पर हम देख रहे हैं कि 3 coordinates है, x, y, z, क्यों? क्योंकि हम 3 dimensional space में बात कर रहे हैं, तो इसलिए यहां पर 3 coordinates x, y, z है, अब इस equation को लिखने का एक और तरीका होता है, जो आपने अपने NCRT textbook में भी देखा होगा, and that is e psi is equal to h psi, जहां पर h जो है is a mathematical operator called Hamiltonian, अब आप पू in fact, यह जो Schrödinger equation है, इसको solve करना, यह operators वगरा के बारे में पढ़ना, यह आप काफी higher level में पढ़ते हो, में भी जब आप अपने master's करोगे, तब आप इनके बारे में detail में पढ़ोगे, ठीक है, अब यह जो है, दिमाग में जोड लगाने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है, तो हमारा interest इसमें क्या है, मतलब हम इस equation को जब पढ़ रहें, इसका मतलब कोई तो चीज है, जो हमारे काम की है, और वो काम की चीज है, साई, साई, साई क्या है, यह एक नया symbol है, शायद, आप में से बहुतों के लिए, देखो, त्रिशुल के जैसा दिखता है, य याद रख लो इसको, इसे हम कहते हैं साई, साई, साई हमारे काम की चीज क्यों है, क्योंकि साई जो है, इसके पास इलेक्ट्रॉन के बारे में सारी information होती है, तो यह हमारा खबरी है, इसके पास इलेक्ट्रॉन का पता पूछना है हमें, हमारा तो इस लेसन में अजेंडा ह एक तरह से समझो कि इसके पास इसके पास इलेक्ट्रॉन का सारा इन्फरमेशन है तो है ना हमारे लिए ये काम की चीज़ ये साई जो है इसे हम कहते हैं वेव फंक्शन ये एक माथमाटिकल फंक्शन है और इसका फिजिकल कोई सिग्निफिकेंस नहीं है मतलब ये जो है ना फिजिकल ही आज सच एक्जिस्ट नहीं करता है बट ये एक माथमाटिकल फंक्शन है ये एक कॉंसेप्ट है ठीक है जैसे माथ में हम फंक्शन पढ़ते थे ना f of x is equal to x square मतलब f of x जो है वो एक फंक्शन है और जैसे-जैसे x की वाल्यू चेंज होती जाएगी वैसे-वैसे f of x की वाल्यू चेंज होती जाएगी उसे तरह से psi of x, y, z एक माथमाटिकल फंक्शन है जैसे-जैसे x, y, z की वाल्यू चेंज होती जाएगी 3D space में वैसे-वैसे साई की value भी change होती जाएगी ठीक है? अब यहाँ पर एक छोटी सी चीज जान लो कि यह जो wave function है इसे हम atomic orbital भी कहते हैं ठीक है? अब आप पुछोगे, दिमाग में बहुत साइब questions होगे orbital क्या है? क्यूं है? तो हम orbital के बारे में अब ही देखो साई के बारे में इतना जानना काफी था लेकिन साई से एक चीज और लिंक्ट है और वो क्या है? हमारा जो पूरा focus है वो focus ही क्या है? कि यह इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन कहां पर है? इलेक्ट्रॉन कहां मिलेगा? मतलब बस हम तो इलेक्ट्रॉन का पीछे बड़े हुए है तो प्रॉबबिलिटी ओफ फाइंडिग अन इलेक्ट्रॉन विदिन दा आटम इस गिवन बाई साई स्क्वेर साई के मॉड का स्क्वेर करोगे तो यह वैल्यू आपको बताती है कि इलेक्ट्रॉन के पाये जाने की प्रॉबबिलिटी कितनी है तो यह तो बहुत ज़ाधा काम की चीज़ है in fact इसी के वज़े से साई मेरे हमारे काम की चीज़ थी चिक है? और इसी के वज़े से यह जो श्रॉडिंजर का एक्वेजन है इसे probability wave equation भी कहा जाता है क्योंकि इससे हमें electron के पाये जाने की probability पता चलती है तो चलो देखे features of quantum mechanical model of atom पहला feature energy of electrons is quantized इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब हुआ कि जो Schrodinger equation है वही हमारा base है right quantum mechanical model का तो Schrodinger equation क्या था? E psi is equal to H psi ठीक है तो यह जो equation है जब इस equation को हम solve करेंगे तो यह हमें possible values of E देंगी ठीक है तो मतलब E की वही वाली values जो Schrodinger equation को satisfy करेगी they are the possible values of energy तो इसका मतलब है electron randomly कोई भी energy नहीं ले सकता है यह सिरफ कुछ possible values of energy ले सकते हैं जो Schrodinger equation को satisfy करे तो हम क्या कह सकते हैं कि energy of electrons in atoms is quantized in fact quantized energy levels होना एक तरीके से electron के wave nature का एक evidence भी है ठीक है? दूसरा feature path of an electron in an atom can never be determined accurately so that's very true क्योंकि यही तो हमने पढ़ा था Heisenberg uncertainty principle में कि electron का exact position और exact velocity at a time हम determine नहीं कर सकते हैं ठीक है? तीसरा feature An atomic orbital is the wave function psi for an electron in an atom in fact अगर हम एक atom की बात करें तो उसके अंदर इस तरह के बहुत सारे atomic orbitals होते हैं ठीक है? और हर एक orbital में electron का एक definite energy होता है in fact atomic orbital जो है ना यह एक तरीके से electron के बारे में सारे information का storehouse है ठीक है? तो atomic orbital के बारे में अभी थोड़ी ही देर में हम चौथा, an orbital cannot contain more than two electrons किसी भी orbital में दो से अधिक electron कभी भी नहीं होते हैं in a multi electron atom in a multi electron atom the electrons are filled in various orbitals in the order of increasing energy ठीक है? तो हम देखेंगी gene atoms में बहुत सारे electrons हैं तो सबसे पहले कौन से orbitals fill होंगे? जो low energy वाले हैं क्यों? क्योंकि low energy वाले stable होते हैं तो सब लोग सबसे पहले जाके low energy वाले orbital को fill करेंगे ठीक है? कैसे fill करते हैं? यह भी हम देखेंगे जब हम electronic configuration लिखना सीखेंगे probability of finding an electron at a point within an atom is proportional to the square of the orbital wave function that is psi square. से लिए मैंने बोला था, psi square बहुत क्रूशिल है हमारे लिए क्योंकि यही हमें बताता है कि कहां पर electron की पाए जाने की probability कितनी होगी और psi square की जो value है वो हमेशा positive होती है और psi square को हम कहते हैं probability density जैसा कि मैंने पहले भी बताय था कि Schrodinger equation ना तो हम deryfer ने में interested है ना ही इसे याद रखने में interested है लेकिन हमारा एक ही चीज में interest है और वो है solution of the Schrodinger equation इस Schrodinger equation को जब हम solve करेंगे तो यहां से हमें दो चीज़े मिलेंगे पहला तो E यानि कि energy जो allowed energy levels of an electron है वो हमें पता चलेगा क्योंकि कोई भी electron randomly कोई भी energy नहीं ले सकता है तो उसके कुछ permissible energy levels होते हैं तो जो भी E की value इस equation को satisfy करेंगे वो allowed energy levels of the electron होगे दूसरा है साई यानि कि wave function यानि कि atomic orbital तो हमारा सिरफ दो ही चीज में interest है कि यार allowed energy levels और atomic orbitals तो बच्चों अब यह जानना बहुत जरूरी है कि यह atomic orbitals होते क्या है चिक है तो आप यूँ समझो कि हम शुरू कब से हम क्या ढूंड रहे हैं हम electron का पता ढूंड रहे हैं कि कहां पर electron के पाए जाने की possibility या probability ज्यादा है तो atomic orbital हमें वहीं help करेगा तो अब electrons किस तरीके से arranged हैं जिसे हम कहते हैं कि एक atom के अंदर बहुत सारे atomic orbitals होते हैं कैसे? आटम के अंदर electrons जो हैं वो shells में होते हैं ध्यान रखना मैं orbit word यूज नहीं कर रहे हूँ मैं shells की बात कर दूँ जैसे आपने अपने junior classes में पढ़ा होगा न K shell, L shell, M shell, N shell, KL, M, N पढ़ा होगा जब आप electronic configuration लिखते थे तो अब electrons जैसे वो shells में arranged होते हैं shells के अंदर होते हैं sub-cells और sub-shell के अंदर होता है orbital मतलब यूँ समझो कि electron का address ढूंडना है तो पहले पता करना होगा यह कौन से city में रहता है फिर पता करना पड़ेगा कि उस city के कौन से colony में रहता है फिर पता करना पड़ेगा कि उस colony के कौन से गली में रहता है तो ठीक उसी तरीके से shell, sub-shell और orbitals चीक है अब जो orbital है इसका size, shape, orientation यह सारे चीजे हमें बताएगा कि कहां पर electron के पाये जाने की probability ज्यादा है अगर मान लो कोई orbital छोटा है एक small orbital है इसका मतलब है कि जो electron है वो शायद उसके पाये जाने की probability nucleus के आसपास ज्यादा है क्योंकि orbital ही छोटा है तो electron उसी orbital में कहीं है तो मतलब nucleus के पास है उसी तरह जो orbital का shape और orientation है वो हमें बताता है कि किस direction में electron के पाये जाने की probability ज्यादा है तो कुल में लागे हमें यह समझ में आ रहा है कि अगर electron का पता जानना है अगर electron का address जानना है तो हमें orbitals के बारे में जानना होगा orbitals के बारे में क्या? orbital का size, shape, orientation यह सब जानना होगा यह सब हमें कौन बताएगा? quantum numbers exactly तो यहाँ ही पर आ जाता है हमारा quantum numbers picture में तो देखो यह पूरी एक कहानी है मतलब ऐसा कुछ लिए कि unrelated चीज़े हैं देखो हम शुरू से एक कहानी के तरफ पढ़ने हैं तो कहानी के साथ सब अब हम आ चुके हैं quantum numbers में तो बच्चों, टोटल चार quantum numbers होते हैं ठीक है? principal quantum number जिसे हम N से डिनोट करते हैं ठीक है? और यह बताता है हमें size of the orbital azimuthal quantum number जिसे हम L से डिनोट करते हैं और यह बताता है shape of the orbital magnetic quantum number जिसे हम डिनोट करते हैं M L से और यह बताता है orientation of the orbital और चौथा होता है spin quantum number, ठीक है, जो अब इन तेनों में से तो कुछ नहीं बताता है, बट यह बताता है spin of the electron, तो इसके बारे में हम थोड़ा last में discuss करेंगे, क्योंकि यह discover भी थोड़ा बाद में हुआ था, ठीक है, तो चलो अब शुरुवात करते हैं हम यह वाली कहानी with principal quantum number principal quantum number को हम denote करते हैं small n से, ठीक है, principal quantum number हमें बताता है size of the orbital, यानि कि अगर n की value छोटी है, तो इसका मतलब orbital का size छोटा है, इसका मतलब जो electron है, वो nucleus के पास है, अगर n की value बड़ी है, इसका मतलब orbital का size बड़ा है, और electron जो है, वो nucleus से दूर है, ठीक है, अच्छा, अब यह जो n की value है, यह हमें बताता है कि electron कौन से shell में है, ठीक है, यह shell का concept कैसे आएगा, तो अगर n की value 1 है, तो हम कहेंगे यह k shell है, n की value 2 है, यह l shell है, n की value 3 है, m shell है and so on, और यह k, l, m, n के बारे में आपके इपने junior classes में भी पढ़ा था, राइट, जब हम, in fact, जब हम bohors model of atom की बात कर रहे थे, तो हम क्या कहते थे, electron orbits में रहता है, n is equal to 1, n is equal to 2, n is equal to 3, याद आ रहा है, तो वो जो हम n is equal to 1, 2, 3 कहते थे, तो वहां पर भी हम यह principle quantum number की ही बात करते थे, just that, in quantum mechanical model, हम orbits की बात ही नहीं करते है, तो हम क्या कहते हैं, हम इसे shells कहते है, ठीक है, यहां त कि बाई, electron कौन से शहर में रहता है, के शहर में है, कि L शहर में है, कि M शहर में है, यह तो हमें पता चल गया, लेकिन मुझे क्या पता है, कि shell के अंदर sub shells होते है, sub shell के अंदर orbitals होते है, ठीक है, तो n की जो value है, यह हमें बता सकता है, कि यार, इस city में इतने orbitals ही है, मतलब इ है k shell तो इसमें कितने orbitals possible है n square यानि कि one square यानि कि one orbital तो one orbital constitute the k shell let us suppose n is equal to two की बात करते है n is equal to two मतलब कौन सा shell है l shell है right तो इसमें कितने possible orbitals होंगे two square यानि कि four orbitals तो four orbitals constitute the l shell और इसी तरीके से हम n is equal to three four के लिए भी निकाल सकते हैं कि उस shell के अंदर total कितने possible orbitals हो सकते हैं चलो आगे बढ़ते हैं अब बात करेंगे azimuthal quantum number की azimuthal quantum number को हम denote करते हैं small l से और यह quantum number बताता है shape of the orbital ठीक है अब यहाँ पर हम बात करेंगे sub shells की ठीक है पिछले में हमने देखा shell के बारे में अब देखेंगे कि हर shell के अंदर कितने sub shells हो सकते हैं यह हमें कैसे पता चलेगा तो number of possible sub shells is given by n यानि की principal quantum number कैसे माल लो n की value 1 है n की value 1 मतलब हम कौन से shell में है k shell k shell के अंदर कितने sub shells हो सकते हैं जितनी n की value है n की value क्या है one यानि की k shell के अंदर one sub shell हो सकता है n is equal to two यानि की l shell l shell के अंदर कितने sub shells हो सकते है two क्योंकि n की value two है in a similar way m shell के अंदर कितने sub shells हो सकते है three तो इस तरह से हमें number of sub shells for a shell पता चल जाता है इस city के अंदर कितने colonies है कितने localities है वो हमें पता चल गया अब हमें यह जाना है कि यह localities कौन-कौन सी है यह sub shells कौन-कौन से है और वो हमें कौन बताता है वो हमें बताता है azimuthal quantum number यानि की l तो अब चलो देखते हैं कि l की values कैसे change होती है, जैसे जैसे n की value change होती है, अब यह देखते हैं कि जो azimuthal quantum number L है, यह कौन-कौन सी values ले सकता है, तो basically L की जो values हैं, यह हो सकती है, 0 to n minus 1, ठीक है, कैसे चलो calculate करके देखते हैं, for example, n की value है 1, तो L की value क्या हो सकती है, 0 to n minus 1, तो इस case में यह होगा 0, अगर n की value 2 है, तो L की क्या-क्या value हो सकती है, 0 to 2 minus 1, यानि कि 0 और 1, यह दोनों ही L की possible values है, जब n की value 2 है, जब n की value 3 है, तो L की value क्या हो सकती है, 0 to 3 minus 1, यानि कि 0 से लेके 2 तक, तो इस case में 3 possible values हो सकती है, 0, 1, 2, तो इस तरीके से हमें L की value मिलती है अब L की value मिलने से क्या होगा अब देखो L की अलग-अलग values के लिए हमारा अलग-अलग sub shell बनेगा तो अब हम sub shell के थोड़े नाम भी बताते हैं जब L की value 0 होगी तो लेटर से यहाँ पर मैं L की values लिख रहे हूँ 0, 1, 2, 3 तो जब L की value 0 होगी तो उसे, उस sub shell को हम क्या कहेंगे हम कहेंगे S sub shell जब 1 होगी तो यह हो जाएगा P, 2 होगी तो D और 3 होगी तो F बहुत से बच्चे सोच रहे होगी यह SPDF क्या है अब थोड़ी देर में आप देखोगी कि सारा खेला SPDF का ही चल रहा है इनके अगर full forms मुझे बताने हो तो S stands for sharp P stands for principal D stands for diffuse and F stands for fundamental अब इनके बारे में मतलब इनके नाम के पीछे इतना ज़्यादा detail में जाने के जरुरत नहीं है अभी उतना ही पढ़ेंगे जितना आपको इस level पे चाहिए तो मतलब L की ये values हो गई मतलब आपके sub shells ये वाले हो जाएंगे SPDF तो आप देखो यहाँ पर लिखो sub shell का notation कैसा होता है मतलब sub shell को हम लिखते किस तरीके से है अगर सिरफ SPDF के हिसाब से जाए तो जहाँ जहाँ 0 है वहाँ वहाँ पे तो S होगा जहाँ जहाँ 1 है वहाँ पे P होगा जहाँ 2 दिखरा है वहाँ D होगा बट ये पहला वाला S और दूसरा वाला S सेम तो नहीं है क्योंकि उनमें N की values अलग है तो sub shell का जो notation होता है वो अमेशा ऐसा होता है कि पहले हम N की value लिखते हैं जैसे कि 1S 2S 2P 3S 3P 3D ठीक है तो ये हो गए मेरे sub shell ठीक है तो मतलब अभी तक हमने क्या पढ़ा अभी तक हमने ये पढ़ा कि एक shell होता है जैसे मालो हमने देखा कि K shell है ठीक है जब N is equal to 1 है तो K shell है and K shell has 1 sub shell and what is that 1 sub shell? 1S उसी तरीके से L shell has 2 sub shells and what are they? 2S and 2P उसी तरह M shell की अगर हम बात करें तो M shell has 3 sub shells और वो 3 sub shells कौन से है 3S, 3P, 3D सीख ठीक है सब को समझ आ गए तब एक shell होता है shell के अंदर होते हैं sub shells और sub shells के अंदर होते हैं orbitals ठीक है न? ठीक है अब देखो यहाँ पर एक और चीज़ है इसका मतलब पहले जो हम बात करें थे थना shell है city कि electron कौन से city में रहता है अब हमें यह भी पता चल गया कि city के अंदर कौन सी localities है अगर electron के city में रहता है तो वो 1S में ही रहेगा अगर वो L में रहता है यानि कि आजी मुथल quantum number shape बताता है orbital का बट अभी तक तो हमने shape का कुछ देखा नहीं shape इसलिए बताता है क्योंकि यह जो spdf है इन सब के अलग-अलग shapes होते है for example अगर s orbital को देखो तो यह होता है spherical p को देखो तो यह इसका कुछ dumbbell जैसा shape होता है d की बात करें तो double dumbbell shape होता है f की बात करें तो और complex shape होता है तो इनके अलग-अलग shapes होते है और depending upon the value of l हमें पता चलता है कि इनका shape कैसा होगा क्योंकि l की value के यह साबचे हम decide करते है कि यह s है कि p है कि d है कि f और उससे हमें पता लगता है कि shape कैसी है अब आ रही है magnetic quantum number की जिसे हम denote करते है ml से यह quantum number बताता है spatial orientation with respect to coordinate axis मतलब यहाँ पर अब हम orbital की orientation की बात करेंगे ठीक है तो हमने जैसे देखा पीछे कि n के एक particular value के लिए जो l है n यानि कि principal quantum number के एक particular value के लिए जो l यानि कि azimuthal quantum number है उसकी values क्या हो सकती है 0 to n-1 अब हम देखेंगे कि l के यानि कि azimuthal quantum number के एक particular value के लिए ml की कितनी values हो सकती है तो हम देखते हैं कि ml की 2 l plus 1 possible values है बत्रब इतनी values वो ले सकता है जैसे अगर l की value let's say 0 है तो ml की कितनी values possible है 2 तो चलो इसे पूरे tabular form में करके देखते हैं कि क्या-क्या ml जो है की values possible है for different values of l तो अब हम देखेंगे कि l के एक particular value के लिए कितने ml की values हो सकती है और वो कौन-कौन सी values होंगी तो for a particular value of l ml की इतनी values हो सकती है 2 l plus 1 values हो सकती है तो मान लो अगर l की value है 0 तो ml की कितनी values हो सकती है 2 into 0 plus 1 तो 2 into 1 plus 1 यानि कि 3 उसी तरह जब ल की value 2 है कि हो जाएग 2 into 2 plus 1, that is 5 जब 3 है, तो हो जाएग 2 into 3 plus 1, that is 7 तो इससे तो हमें पता चला कि ml की कितनी values हो सकती है तीक है, यानि कि अगर ml की 3 values हैं, इसका मतलब है कि 3 orientations possible है, अगर ml की 5 values हैं, मतलब 5 different orientations possible हैं, तीक है, अच्छा, अब ये values कौन कौन सी होंगी, अगर हम exact values की बात करें, तो ml की ये values कौन कौन सी होंगी, minus l, 2 plus l including 0, तीक है, ये इसकी values होंगी, यानि कि इस case में, पहले वाले case में, minus l to plus l, तो यहां तो l की value is 0 है, तो यहाँ पर ml की सिरफ एक ही value हो सकती है, और वो value क्या है, 0, दूसरे case में ml की 3 values हो सकती है, minus l to plus l, यानि कि minus 1 to plus 1, तो minus 1, 0, plus 1, यह तीन values हो सकती है, ठीक है, तीसरे case में, 5 values possible हैं, कहां से रहा कें तक? minus 2 to plus 2, यानि कि minus 2, minus 1, 0, plus 1, plus 2. यहां पर 7 values possible है, यानि कि minus 3, minus 2, minus 1, 0, plus 1, plus 2, plus 3. ठीक है, तो यह हमारे ML की possible values है. चलो, यह भी ठीक है. अब आप पूछोगे, बट इससे पता क्या चला? इससे क्या exactly हमें पता चला? वो भी बताती हूँ. देखो, L की जो 0, 1, 2, 3 values थी, उनके corresponding, क्या थे sub-shells S, P, D, और F. यह हमने पिछले discussion में देखा, जब हम azimuthal quantum number discuss कर रहे थे. ठीक है? अब हम कह रहे हैं कि यह जो S है ना, यह S का एक ही orientation possible है. क्योंकि ML की एक ही value है यहां पर, ठीक है? तो इसी लिए यह जो S है मेरा जो मेरा S orbital है इसका S orbital का एक ही orientation possible है और वो है यह S orbital का shape क्या होता है? sphere, spherical होता है. तो इसी लिए S का एक ही orientation possible है. ठीक है? अब बात करते है P की. P के case में इसके 3 orientations possible है. जैसे कि PX, PY, PZ. मतलब यह 3 coordinate axis के along, aligned हो सकता है. तो इसी लिए जैसे हम P की बात करेंगे तो यह 3 orientations possible है. ठीक है? P के case में. ठीक है? तो मतलब जब मैं P की बात कर रही हूँ तो उसमें PX orbital, PY orbital, PZ orbital. यह 3 orbitals possible है और एक-एक orbital में maximum 2 electrons रह सकते हैं. मतलब PX में maximum 2 रह सकते हैं, PY में shell में टोटल कितने electrons रह सकते हैं? 6. ठीक है? बढ़ियां. आगे देखते हैं, बात करते हैं D orbital की. अब D में क्या है? 5 orientations possible है. वो कौन कौन से orientations है? DXY, DYZ, DXZ, DZ square, DX square minus Y square. तो देखो यहाँ पर आपको screen पे दिख रही है यह 5 orientations. तो यह 5 orientations D के लिए possible हैं और उसी तरह से F के केस में total 7 orientations possible है. तो देख रहे हो आप जैसे यह values बढ़ती जा रही है, number of possible orientations बढ़ती जा रही है और structure की complexity भी बढ़ती जा रही है. तो आप यह देखोगे कि अगर जो basic concept है उसको समझो. तो अभी तक आपको क्या क्या समझ आया. सबसे पहले हमने बात करी shell की KLM shell. ठीक है? फिर हमने बात करा उसके अंदर के sub shells की. ठीक है? जिसके अंदर आ गया हमारा SPDF वगरा. ठीक है? अब हम बात करे हैं यह जो sub shells हैं इनके orientations के basis पे PX, PY, PZ इस तरह से इनके अलग-अलग orientations भी है. ठीक है? तो यहाँ पर हम basically उतर आए हैं गली नंबर पे. मतलब पहले city पता किया which was shell. फिर पता किया colony which was sub shell. अब पता कर रहे हम orbital level पे, orientation level पे which is उस colony के कौन से गली में है electron. फटाफट से एक बार फिर से magnetic orbital का view देख लेते हैं. यह था हमारा S orbital. यह है हमारे P orbitals. PX, PY, PZ. यह है हमारे D orbitals और यह है हमारे F orbitals. ना बच्चो इस इस सूपर डूपर critical. अभी आपको screen पे एक image दिख रही होगी. जसके अदर आपको दिख रहा है कि electrons move कर रहे हैं. जो dots हैं, they are basically electrons. यहांबर मैं आपको बहुत important concept समझाना चाहरी हूँ कि अभी तक हमने क्या देखा? कि हमने देखा कि electrons कैसे move करते हैं nucleus के around? एक तरह से in orbitals. बताब ऐसे तो randomly move करते हैं. बट यह orbitals हमें यह बताते हैं कि कहां पर electron के होने की probability ज्यादा है. कुछ इसी तरीके से. तो यहां अगर आप बहुत ध्यान से देखो, तो एक orbital के अंदर दो से ज्यादा electron नहीं होंगे. फॉर एक्जामपल देखो मैंने अलग-अलग कलर से dots बनाए हैं. जिसे आप देखो कि जो दो yellow dots है. वो dots सिरफ 2s orbital में ही move कर रहा है. राइट? 2s orbital. कैसा है मेरा? Spherical. तो सबसे पहले बीच में है 1s orbital. चोटा सा goal आपको एक circle की तरह दिख रहा है. बट अट is a three-dimensional thing. तो actually में वो sphere है. उसके बाद आपको एक थोड़ा बड़ा circle दिख रहा है. विच इस 2s बाहर जो सबसे बड़ा circle दिख रहा है that is 3s. इसके अलावा जो p के orbitals हैं. 2p orbitals. 2p के अंदर क्या-क्या है? 2px, 2py, 2pz तीन अलग orientation. है ना? अब हर एक orbital के अंदर दो ही electron है maximum. जैसे कि जो yellow वाले electrons हैं वो कहां पर है? 2s में. देखो उनकी सारे movement जो है वो 2s वाले sphere के अंदर ही हो रही है. है ना? उसे इसे अगर आप red electrons को देखो या फिर black electrons को देखो तो देखो उनकी जो movement है ना? वो 2p orbital के अंदर ही हो रही है. उसके बाहर नहीं हो रही है. So this very clearly tells you कि electrons किस तरीके से 3-Dimensional space में move करता है. So they are not moving in circular orbits बट यह लोग कैसे move कर रहे? यह लोग कैसे randomly move कर रहे? But अगर हमें orbitals का पता हो अगर हमें quantum numbers का पता हो तो हम at least यह बता सकते हैं कि कहां पर electron को पाये जाने की probability ज़्याद है. तो अब यह 3 quantum numbers के बारे में पता चल जाने के बाद हमें काफी सारा idea लग गया कि हाँ ठीक है. Electron जो है वो nucleus के around इस तरीके से move करता होगा. But अभी भी एक problem रह गई थी. Atomic spectral lines को जब देखा गया तो वहाँ पर कहीं कहीं doublets और triplets बनते थे. मतलब कुछ ऐसे lines थे जो बहुत closely spaced थे. तो उनके existence का जो कारण था वो हम नहीं बता पा रहे थे. तो क्या हुआ कि कुछ दो scientists थे Ulinbeck and Godsmith जिन्होंने कहा कि ये तीन quantum numbers काफी नहीं है. एक और चौथा quantum number है जिसे कहा गया spin quantum number. तो spin quantum number का concept कुछ इस तरह से था कि अगर मान लो दो electron है जिनका सब कुछ सेम है. उनका principal quantum number, azimuthal quantum number, magnetic quantum number सब सेम है. बट वो दो electron सेम नहीं है. वो दो electron तो दो अलग-अलग electron है. इसका मतलब कुछ तो होना चाहिए जो उन दोनों में अलग हो. तो वो जो कुछ तो अलग है, that is the spin. spin का ये concept है कि electron जो है, वो nucleus के चारों तरफ तो यू यू घूमी रहा है. बट electron अपने axis के about भी spin कर रहा है. इसे आप ऐसे समझो, जिसे अगर अप solar system में जाओ, तो earth जो है, earth अपने axis के about भी move कर रहा है, यू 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 घूम रहा है. और earth जो है, वो sun के around भी घूम रहा है. बिल्कुल उसी तरीके से electron जो है, वो अपने axis के about भी spin कर रहा है और साथ ही nucleus के चारों तरफ घूम रहा है. चीक है? तो हम कहते हैं कि spin जो है, इसके दो values पॉसेबल है. या तो वो यू यू घूमेगा, या यू यू घूमेगा, मतलब एक spin up और एक spin down. तो spin up को हम denote करते हैं up arrow से, और spin down को हम denote करते हैं down arrow से. चीक है? अब इन दोनों electron का principal quantum number, azimuthal quantum number, magnetic quantum number सब सेम होगा. क्यूंकि सेम orbital में हैं दोनों. है कि नहीं? तो अलग क्या होगा? इनका spin. अगर एक electron का spin up होगा, तो दूसरे electron का spin down होगा. एक्जाम्पल लो, माल लो दो electrons हैं. दोनों ही 2S orbital में हैं. तो यानि कि दोनों का ही N का value होगा 2. दोनों के लिए L का value होगा 0. और दोनों के लिए ML का value भी सेम. तो फरक क्या होगा? सिरफ spin का value. एक electron का spin up और एक electron का spin down. तो इस तरह से आया spin quantum number. फड़ा-फट से एक एक एक्जाम्पल देखते हैं on quantum numbers. अगर N की value 3 है, तो हम क्या कह सकते हैं इसके बारे में? अगर N की value 3 है, देखो, simple सा बात है कि उस case में, जो मेरे number of orbitals, what is the total number of orbitals associated? तो number of orbitals कितना होता है? N square तो यानि कि 3 square. तो total number of orbitals associated with N is equal to 3 would be 9. तो इस फ़र आवर understanding, चलो, देखते हैं कि यह 9 orbitals कौन-कौन से होंगे. ठीक है, यह हम अपने understanding के लिए एक बार practice भी हो जाएगी अपनी, है ना? जब N की value 3 है, तो N क्या है मेरा city? मुझे पता है. अब बात करेंगे हम colony की. तो colony कौन बताता है? as a mutual quantum number, यानि कि L. तो L की value क्या हो सकती है? 0, 2, N minus 1. यह values ले सकता है L, है ना? तो यानि कि 0, 2, 3 minus 1, यानि कि 2. तो L की क्या-क्या values पॉसेबल है? 0, 1, और 2. ठीक है? अच्छा, यह भी हो गया. तो यानि कि मेरे sub-shells कौन-कौन से हो जाएंगे? 0 के लिए होता है, S, 1 के लिए होता है, P, और 2 के लिए होता है, D. और N की value है 3. तो यह हो जागा 3S, 3P और 3D. यह मेरे 3 sub-shells हो जाएंगे. चिक है? अब इनके further देखते हैं, इसमें S के case में इसका orientation एक ही रहता है. P के case में कितने orientations होते हैं? 3 orientations होते हैं, तो 3Px, 3Py, और 3Pz. अब D के case में 5 orientations होते हैं, पाच orbitals होते हैं. 3Dxy, 3Dyz, 3Dxz, 3Dz², और 3Dx²-y². तो टोटल मेरे कितने orbitals हो गएं? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नौ. हो गया न, नौ. चीक है? सबको clear है? तो बच्चों, इतना सब कुछ discuss कर लिया, and I think it is worth to tell you once again, कि orbit और orbital ये दोनों अलग चीजें हैं. चीक है? ओर्बिट की बात हम Bohor's model of atom तक ही करते हैं. जैसे ही हम quantum mechanical model में घुश जाते हैं, हम orbit की बात नहीं करते हैं. तब हम बात करते हैं orbital की. तो orbit does not exist practically. मतलब orbit जो था, ऐसा Bohor ने और उससे पहले Rutherford ने इन लोगों ने propose किया था, बट actually में orbits नहीं होता है. क्योंकि actually में हम electron की कोई definite बात बता ही नहीं सकते हैं. लेकिन जहां हम orbital की बात करते हैं, तो it exists in real. मतलब orbital का concept तो सच में है, वैसा ही है, बट it has no physical meaning. मतलब जैसे मने पहले भी बताया था, right? Atomic orbital is basically what? Wave function, जो कि एक mathematical function है, जो हमें ये जानने में help करता है कि बट इलेक्ट्रॉन कहां पर है. इसका ये मतलब नहीं है कि एक sphere के shape में कोई orbital बोलके कोई एक चीज होती है. Right? Okay, उसके बाद दूसरा है, orbit क्या था? एक well-defined circular path around the nucleus in which electron moves. ये था orbit. और बाइटल क्या है? ये एक concept है. It is a quantum mechanical concept and it refers to electron wave function psi. ठीक है? और बाइटल का concept क्या है कि electron जो है, एक three-dimensional space में move करता है. तो in fact, हम exact position की बात नहीं करते हैं. हम कहते हैं कि orbital एक three-dimensional space है around the nucleus, जहां पर electron के पाए जाने की probability high है. ठीक है? So, what is orbital? Three-dimensional space around which there is high probability of finding the electron. आगे अगर देखें, तो orbits जो है, it contradicts dual nature of electron, it contradicts Heisenberg uncertainty principle. क्योंकि उस समय, electron के wave nature को consider ही नहीं किया गया था. But orbital doesn't contradict any of these. Orbits are circular like disk, मतब एक fixed circular shape है उनके. But orbital के अलग-अलग shape है. जैसे S orbital spherical होते हैं, P orbital dumbbell के shape में होते हैं, D जो है वो double dumbbell के shape में होते हैं. वो भी हम discuss करेंगे अगले वीडियो में. अच्छा, maximum number of electrons in orbits is 2N square. ऐसा हमको Board ने बताया था. Board की थियोरी में हमने पढ़ा था, कि एक orbit में, एक circular path में, 2N square electrons हो सकते हैं. च्छा, अच्छा, किस तरह से, मताब इस point पे, इस point पे किस तरह से similar हैं. तो Boehr ने क्या बताया था? कि nucleus, माल लो ये nucleus है, उसके बाद ये हर एक orbit में, कितने electrons होंगे? 2N square electrons होंगे. ये Boehr ने बताया था. अब देखो, quantum mechanics क्या बताता है? quantum mechanics बताता है, कि एक orbital में 2 electron होंगे. ठीक है? और ये भी बताता है, कि अगर, for n, अगर principal quantum number मेरा n है, तो फिर number of orbitals कितने हो जाएंगे? n square? ठीक है? तो मतलब, अगर मैं n quantum, अगर n principal quantum number की मैं बात कर रही हूं, तो मेरे number of possible orbitals होंगे n square. और हर एक orbital में maximum कितने electrons होंगे? 2. तो यानि कि, total number of कितने electrons होंगे? 2 into n square? यानि कि 2 n square. तो basically, यहाँ पर एक orbit में, electron कितने होंगे? 2 n square. यहाँ पर हम orbit तो कहते नहीं है, orbit का कोई concept यहाँ है नहीं. तो orbit के जगह यहाँ पर हम क्या कहते हैं? यहाँ पर हम यूज करते हैं एक word shell. यह principal quantum number यहाँ पर किसे डिनोट करता है? shell को. तो यहाँ पर हम कहते हैं कि, एक shell के अंदर, total 2 n square electrons होते हैं. तो बोगर ने जिस चीज को orbit कही थी, उस चीज को quantum mechanical model में shell कहा जाता है. तो बच्चा पाटी समझ में आया सभी को orbitals का concept और quantum numbers का concept. तो यह वीडियो यहीं पर खतम होता है और इसके बाद आएगा धमाकेदार वाला आखरी वीडियो इस lesson का. और उस वीडियो के अंदर हम कबर करने वाले हैं shapes of orbitals, energies of orbitals and how to write electronic configuration. तो वो भी ओने वाला है जबरदस्त मज़ेदार वीडियो. यह वीडियो मैंने बहुत ही मन से मनाया था. इसको बहुत ज़ादा आसान बनाने की कोशिश की थी आपके लिए. तो इसलिए बताना मत भूलना कि यह वीडियो आपको कैसा लगा. और अगर इस वीडियो को देखकर सच में आपका कॉंसेट क्लियर हो गया है, तो कॉमेंट पे क्या लिखोगे? कॉंसेट हुआ क्रिस्टल क्लियर. इग्जाटली. तो मैं आपको जल्दी ही मिलूँगी एक नए वीडियो के साथ, एक नए टॉपिक के साथ. तब तक के लिए stay home, stay safe, take care, bye bye.